Hi everyone, तो मैं कुछ टिप्स शेयर करने वाली हूँ आपके साथ विंटर्स की, और कुछ एट टिप्स हैं मेरे पास जो मैं विंटर्स में डेफिनेटली यूज़ करती हूँ। और सच में ये टिप्स यूज़ करके आप अपने आप को बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव एंड हेल्दी बना सकती हैं। तो विंटर्स में हमारी जो बॉडी है बहुत ज़्यादा डिहाइड्रेट हो जाती है, तो चलिए हम उसको हाइड्रेट करते हैं। तो यहाँ पर टिप नंबर वन हम ले लेते हैं। इसमें क्या करना है, आपको एक छोटा सा बाउल ले लेना है, कुछ भी ले लीजिए आप जिसमें भी आप कंफर्टेबल हो। इसके बाद हम लेते हैं दही, यानी कि कर्ड। तो दही आप कोई सा भी ले लीजिए, घर का बना हुआ या मार्केट का, कोई सा भी दही आप ले लीजिए। तो यहाँ पर मैं ले लेती हूँ तीन से चार चम्मच दही, क्योंकि यहाँ पे जो मैंने दही लिया है वो मैंने अपने बालों की लेंथ के हिसाब से लिया है, तो आप क्वांटिटी देख लीजिए कितना आपको यूज़ करना है। और इसके बाद हम डालते हैं इसके अंदर रीठा पाउडर, आंवला पाउडर, शिकाकाई पाउडर एंड भृंगराज। तो यहाँ पर मैं बनाने वाली हूँ हेयर मास्क। तो सबसे पहले मैं हेयर मास्क बनाऊंगी और इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। अगर आपके पास इतने सारे इंग्रेडिएंट नहीं हैं तो नॉर्मल आप दही भी ले सकते हैं और दही के अंदर थोड़ा सा लेमन डाल दीजिए आप। इसके बाद उसको अच्छे से पेस्ट बना के आप अप्लाई कर लीजिए अपने हेयर्स में। तो यहाँ पर मेरा पेस्ट रेडी हो चुका है। इसके बाद मैं इसे अप्लाई करूँगी अपने हेयर्स में। तो आप देख सकते हैं कितना स्मूदी अच्छा टेक्सचर बना हुआ है इसका, और इसका जो वर्क है ना, लाइक मैजिक का वर्क करेगा पूरा। विंटर्स में ना एक्चुअली क्या होता है ना, हमारे सर के अंदर ना काफ़ी सारे डैंड्रफ हो जाते हैं। तो मतलब आंवला, रीठा और शिकाकाई ऐसे इंग्रेडिएंट है जो आपके डैंड्रफ को ख़त्म कर सकता है। ये नहीं कि छोड़ेगा कुछ, वो बिल्कुल भी नहीं छोड़ेगा। अगर आप इसका यूज़ करते हैं ना तो उसको फिनिश करता है, मतलब स्कैल्प को क्लीन बनाता है। तो यहाँ पर मैं ये पेस्ट ले लेती हूँ और अपने बालों में लगाना अप्लाई कर देती हूँ। तो आप उतना ही पेस्ट बनाइए जितना आप अपने बालों में लगा सके। ये नहीं कि बहुत सारा बना दिया तो वेस्ट हो जाएगा वो, उतना ही बनाइए जितना आप यूज़ कर सके उसको। अगर आपके वाइट हेयर्स हो गए हैं ना, तो सच में अगर आप इसका रेगुलरली यूज़ करते हैं ना तो वाइट हेयर्स की प्रॉब्लम से आपको छुटकारा मिल सकता है। रेगुलर ये नहीं है कि आपको डेली अप्लाई करना है, इसको आप वीक में दो या तीन बार अगर अप्लाई करते हैं तो इसे आपके जो वाइट हेयर्स होते हैं ना उससे हमें बहुत जल्दी छुटकारा मिल जाता है। मतलब कि वो होना ही बंद हो जाते हैं वाइट हेयर्स, क्योंकि हमारे बालों में ना पोषण पहुंचने लगता है, तो इस वजह से हमारे बाल हेल्दी भी होने लगते हैं। पोषण की कमी से ही हमारे बाल वाइट हो जाते हैं। और वैसे भी मैं कोई जैसे हेयर मास्क लगाती हूँ तो आधे घंटे से ज़्यादा मैं कोई भी हेयर मास्क नहीं लगाती। कभी कभार हो जाता है कि फोर्टी मिनट्स या फोर्टी फाइव मिनट्स हो गए, लेकिन आधा घंटा इनफ है। मैं पूरा ड्राई होने नहीं दूंगी इसको। तो फाइनली मैं ये पेस्ट लगा चुकी हूँ। इसके बाद मैं इसे ऐसे ही छोड़ दूंगी। इसके बाद मैं कुछ टिप्स वगैरह कर लेती हूँ, जैसे कि यहाँ पर टिप नंबर टू। तो टिप नंबर जो टू है इसमें हम करेंगे स्टीम।
स्टीम लेने से क्या होता है कि हमारे ब्लड सर्कुलेशन होता है फेस पे और जो हमारे पोर्सेस होते हैं वो ओपन हो जाते हैं, जिससे एक्ने वगैरह की प्रॉब्लम हमें नहीं होती, पिंपल्स की प्रॉब्लम नहीं होती। तो स्टीम को हमें कम से कम वीक में एक बार तो करना ही चाहिए या फिर फिफ्टीन डेज़ पे एक बार करना चाहिए अगर आपके पास टाइम नहीं है तो, क्योंकि चेहरे पर स्टीम लेने से काफ़ी सारे फ़ायदे होते हैं, आपकी स्किन ग्लो भी करती है। स्टीम आपको सिर्फ पाँच या आठ मिनट के लिए करनी है, ज़्यादा देर के लिए नहीं करनी है। मेरे हिसाब से पाँच मिनट बहुत है स्टीम के लिए। तो यहाँ पर टिप नंबर थ्री हम करते हैं, बॉडी ऑयलिंग। ऑयल में आप कोई सा भी ऑयल ले सकते हैं, कोकोनट ऑयल ले लीजिए, ऑलिव ऑयल ले लीजिए या फिर मस्टर्ड ऑयल ले लीजिए। तो यहाँ पर मैं यहाँ मस्टर्ड ऑयल ले लेती हूँ। तो इसके बाद हमें अच्छे से मालिश करनी है, मसाज करनी है अपने पैरों की, हाथों की। नहाने से पहले हमें मसाज करनी है क्योंकि जो हमारी बॉडी होती है ना वो बहुत ज़्यादा विंटर के अंदर ना, मतलब विंटर में dehydrated हो जाती है, मतलब खुश्क हो जाती है। तो आप नहाने से पहले बॉडी पर अच्छी तरीके से मालिश कर लीजिए, मसाज कर लीजिए, इसके बाद नहाने चाहिए। इसके बाद आप आफ्टर बाथिंग रिजल्ट देखेंगे ना, सच में आपकी जो बॉडी है ना जैसे कि खुश्क हो जाती है त्वचा, तो वो नहीं रहेगा। तो आप चाहे लोशन लगाए या मत लगाए, उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा क्योंकि आपने पहले ही ऑयल लगा लिया है। इसके बाद नहाए, इसके बाद आपकी जो बॉडी है ऑटोमेटिकली हाइड्रेट हो जाती है। तो यहाँ पर मैं नहाने से पहले बॉडी ऑयल कर लेती हूँ, खासकर विंटर्स में। जब तक मेरा ये हेयर मास्क ड्राई होगा तब तक मैं कुछ ना कुछ टिप्स कर लेती हूँ साथ ही साथ। तो यहाँ पर मैं आधे घंटे से ज़्यादा कोई भी हेयर मास्क नहीं रखती, जैसे कि मैंने पहले बताया। तो मैं इसे पूरा ड्राई नहीं करूँगी, ऑलमोस्ट मैं फिफ्टी परसेंट ही इसको ड्राई रहने दूंगी। इसके बाद मैं इसको वॉश कर लूँगी। वॉश जो हमें करना है किसी भी शैम्पू से आप वॉश कर लीजिए, जो भी आपका फेवरेट शैम्पू हो। इसके बाद आप कंडीशनर कर लीजिए। तो यहाँ पर मैं बालों को वॉश कर लेती हूँ। टिप नंबर फोर, आप सीरम लगाना बिल्कुल भी ना भूलें। आप एक अच्छा सा कोई भी सीरम ले ले लीजिए और मतलब बाल धोने के बाद ना सीरम तो ज़रूर अप्लाई किए करिए, क्योंकि ना जो सीरम है ना वो बालों के अंदर शाइनिंग लेकर आता है, ग्लॉसी लुक बनाता है और बालों को अट्रैक्टिव बनाता है। तो जो फ्रीजी हेयर हो जाते हैं ना हमारे, उनको रोकता है। तो बाल सबसे जो खूबसूरत हिस्सा है गर्ल्स का वो बाल ही हैं, जो जिससे हम अट्रैक्टिव लगते हैं। जैसे ही आपके बाल सेवेंटी परसेंट ड्राई हो जाए, इसके बाद आप सीरम का अप्लाई करिए। तो यहाँ पर मैं सीरम का अप्लाई कर लेती हूँ, सिर्फ दो बूंदे ही काफ़ी होती है मेरे बालों के लिए सीरम की, क्योंकि ये जो मैं सीरम यूज़ करती हूँ बहुत ज़्यादा अच्छा सीरम है ये और मैं हमेशा इसे यूज़ करती हूँ कि कुछ ही एक दो प्रोडक्ट हैं मुझे जो बहुत पसंद है। मैं प्रोडक्ट कम ही यूज़ करती हूँ लेकिन अच्छे यूज़ करती हूँ जिससे मुझे रिजल्ट मिलता है। मैं कोई ऐसे प्रोडक्ट यूज़ नहीं करती जिसके बारे में मुझे पता ही ना हो। मैं पहले गूगल पे सर्च करती हूँ, देन उसको मैं यूज़ करती हूँ कि मुझे प्रोडक्ट सोच समझ के यूज़ करती हूँ। एंड टिप नंबर फाइव, यहाँ पर अगर जैसे कि लिप्स वगैरह आपके बहुत ज़्यादा ड्राई हो रहे हैं, क्योंकि विंटर्स में तो आपको पता ही है कि लिप्स कितने ज़्यादा फटते हैं, कभी कभार ऐसा होता है कि ब्लीडिंग भी हो जाती है और इतने ज़्यादा फटते हैं कि पेन भी बहुत ज़्यादा होता है कि रात में सोया भी नहीं जाता, इतना पेन होता है। तो यहाँ पर मैं हमेशा सर्दियों के अंदर कुछ ना कुछ लिप बाम वगैरह रखती हूँ और हमेशा मैं उसको मॉइस्चराइज़र करती रहती हूँ अपने लिप्स को। तो लिप्स को विंटर में बिल्कुल भी ना सूखने दे, जहाँ अगर आपके लिप्स सूखे ना वहाँ पे वो फटना स्टार्ट हो जाएंगे, ड्राई होना स्टार्ट हो जाएंगे, फिर वो उनको फटने से कोई नहीं रोक सकता। तो हमेशा लिप्स को ग्लोसी बना के रखें। मार्केट वगैरह जाएं तो एक लिप ग्लोस ज़रूर ले लें वहाँ से, कुछ ले या ना ले, लेकिन लिप ग्लोस आपके पास होना ही चाहिए क्योंकि अच्छा लगता है लिप ग्लोस लगाने में भी। एंड टिप नंबर सिक्स, यहाँ पर हम लगाते हैं body lostion. जैसे स्किन डिहाइड्रेट हो जाती है तो body lostion भी हमारे पास होना चाहिए। कभी कभार जैसे कि हमने यूज़ कर लिया इसको या फिर हम कहीं बाहर जाते हैं तो body lostion तो हमें लगा कर ही जाना चाहिए, क्योंकि जो हमारे हाथ है ना वो भी अट्रैक्टिव लगने चाहिए। ज़रूरी नहीं है कि हमारा फेस ही अट्रैक्टिव लगे। तो हम ज़्यादातर क्या करते हैं, शीशे में देखते हैं कि हाँ भाई हमारा फेस अच्छा लग रहा है, बस फेस तो हम देख लेते हैं लेकिन हाथ पैरों को नहीं देखते कि वो अच्छे लग रहे हैं या नहीं लग रहे हैं। तो आप body lostion लगाइए। body lostion लगाने से क्या होता है कि आपकी स्किन वाइटनिंग करती है और स्किन शाइन भी करती है। तो यहाँ पे ये होता है body lostion का फ़ायदा। तो स्किन गंदी भी नहीं होती है और शाइन करती है, अच्छी लगती है मतलब। तो body lostion तो हर किसी को लगाना चाहिए, तो नॉर्मल स्टोर पे मिल ही जाता है। इसके बाद टिप नंबर सेवन, तो यहाँ पर मेरा सबसे फेवरेट हैक ये है, मतलब कि जो मैं लेके दिखाती हूँ आपको, ये है मेरा सनस्क्रीन। तो ये सनस्क्रीन मेरा डर्मडॉक का है और मुझे डर्मडॉक के प्रोडक्ट इतने पसंद आते हैं ना, सच में वो इसलिए पसंद आते हैं क्योंकि वो एक्चुअली वर्क करते हैं और मैंने एक्सपीरियंस किया हुआ है। अगर आप इसको लगाएंगे, यूज़ करेंगे ना, आप खुद ही रिजल्ट देखेंगे। हाँ, इतने एक्सपेंसिव भी नहीं है, ठीक है, अफोर्डेबल है, आप ले सकते हैं। ढाई सौ तीन सौ तक का मतलब ये मेरे पास सनस्क्रीन है, ये मैंने लिया था और ये मुझे इतनी पसंद आती है। एक्चुअली मैं कहीं बाहर जाती हूँ धूप में तो मैं इसे ही लगा के जाती हूँ। इसको लगाने के बाद शाइन करता है चेहरा, ऐसा लगता है कि हमने फाउंडेशन लगा रखा है और बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव लगता है। तो आप अगर धूप में भी बैठते हैं विंटर्स के अंदर तो आप इसको लगा कर बैठ सकते हैं अच्छे तरीके से। और विंटर में धूप लेना हर किसी को पसंद होता है, विटामिन डी बिल्कुल लेना चाहिए और विटामिन डी तो हमारे लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। इससे क्या होता है, हमें बीमारियां वगैरह नहीं लगती हैं और बहुत ज़्यादा सही होता है। तो यहाँ पर अगर आप धूप में भी बैठ रहे हैं गाइस ना, तो आप सनस्क्रीन ज़रूर लगा के बैठे, जिससे धूप का कोई फ़र्क ना पड़े हमारी स्किन पे और हमारी स्किन हमेशा ग्लो करती रहे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने ये जो सनस्क्रीन लगाई है कितना अच्छा ग्लो कर रही है मेरे फेस पे। ये मेरे ही नहीं, अगर आप भी इसे लगाएंगे ना सच में ये आपके फेस पे भी ग्लो करेगी, क्योंकि बहुत ज़्यादा अच्छी सनस्क्रीन है डर्मडॉक की, मुझे बहुत पसंद आती है। एंड टिप नंबर एट, तो सबसे ज़्यादा हमारे जो बॉडी का पार्ट है वो हमारे पैर है गाइस, क्योंकि हमारे पैर ही जब साफ नहीं रहेंगे तो सच में <laughs> कोई फ़ायदा नहीं है हमें बॉडी केयरिंग करने का। तो हमारे पैरों को अट्रैक्टिव एंड हेल्दी बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक बाम बना रखा है। अगर आपको ये बाम की रेसिपी चाहिए तो मुझे कमेंट्स करके बताइए, तो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। तो यहाँ पर मैंने जैसे क्रैक हील को चलिए हम हील करते हैं, और यहाँ पर मैं ये ले लेती हूँ क्योंकि मेरी हील्स ना कुछ ज़्यादा ही मतलब क्रैक हो रही थी, मैंने सडनली ध्यान दिया।
तो मैंने देखा, फिर मैंने ये बाम बनाया। इसके बाद मैंने इस बाम को लगाना अप्लाई किया। मात्र दो दिन के अंदर सच में आप बिलीव नहीं कर पाएंगे इतना अच्छा रिजल्ट आया। मेरे एक तो पैर और ज़्यादा शाइन करने लग गए और जो क्रैक हील थी ना वो अच्छे तरीके से हील हो गई हैं और अच्छे तरीके से कवर भी हो गई हैं और बहुत ज़्यादा साफ़ सुथरी भी। तो यहाँ पर हमें ज़रूर लगानी चाहिए, अपने पैरों की भी सफाई रखनी चाहिए। अगर आप पार्लर वगैरह में अफोर्ड नहीं कर पा रहे हैं तो घर पे ही कुछ ना कुछ टिप्स करके आप अफोर्ड कर पाएँ। तो मैंने कुछ ज़्यादा एक्सपेंसिव टिप्स वगैरह नहीं बताई है, जो घर में नॉर्मली हम यूज़ करते हैं ना वही मैंने बताई है। तो इसके बाद आप सर्दियों के अंदर ना जुराब पहन के रखें, क्योंकि जुराब पहनोगे ना सर्दियों में तो आपके पैर फटेंगे भी नहीं और साफ़ सुथरे भी रहेंगे और अच्छे भी रहेंगे। तो यहाँ पर मैंने फ़िलहाल अभी मेरे हाथ में एक ही सॉक्स थी तो मैंने एक ही डाल ली है। और गाइज़ आपको मेरी Video कैसी लगती है? अगर मेरी Video आपको अच्छी लगती है ना तो प्लीज़ SUBSCRIBE कर देना, क्योंकि ये Video मैं आप लोगों के लिए बनाती हूँ और मुझे अच्छा लगता है Video बनाना और आप लोगों के साथ शेयर करना। मैं भी चाहती हूँ कि हाँ आप लोगों के साथ मैं अपने जितने भी एक्सपीरियंस हैं वो सारे शेयर करूँ। तो मिलती हूँ नेक्स्ट Video में। Bye guys, love you.